करोना का कह है जारि है राजविता से लेकर फिल्म अबनेता तक हर कोई सुरक्षित रहने की अपील कर रहे है वही सल्माल खाने लोगों से अपील की है कि घर में रहे सुरक्षित रहे डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए, नर्सेज आपकी जान बचाने के लिए आए और आपने उनके पत्तर बरसा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है, वाह, वो हॉस्पिटल से भाग रहा है भाग के जाओगे कहा, किस और भाग रहे हो जिन्दकी के और भाग रहे हो, अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिवाट में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो, मैं उनकी बास समझता हूँ, जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी ये जानते हैं कि परिवार गुजर जाने से बहतर है कि ये बिना खाए पिये ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग़ा है कि वाकिए में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये बिमारी पहली जा रही है अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के लिए आक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वायरस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापस से काम पे लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खता हो गया लेकिन इन चंद लोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वर वाप बड़े भादुर वाप कि इतने भादुर इतने तकत वर वाप कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उत्य अर्थी उठाओगे इतना जिगर है आप तक यूँ आप यम्राज और मलकल मौत बनना चाहते हो और क्यूँ अपने परिवार के लोगों पे इननिल्ला है और राम नाम सकते है पड़ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते है जिसके भी दोई हैं एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहा है आप रिसाइड करो और सब शुक्रिया दा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लूँ बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि यह आगे ना फैले और दूआ करो कि वो नौबत ना आए जहां पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई जाए बनेवाद